दोस्तों, अभी हाल ही में लगभग 970 करोड़ रुपए में बनकर तैयार भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। भारत के इस नए संसद भवन के निर्माण व उद्घाटन में कई ऐसे पल आए जो लोगों के लिए यादगार पल बन गए और कुछ ऐसी भी बातें निकल कर आईं जो पहले थीं पर अब लोग लगभग भूल ही चुके थे। उन्हीं में से एक था सेंगोल। उस सेंगोल को लेकर काफ़ी चर्चाएँ हुई। उस पर मैं भी आज कुछ चर्चा करने वाला हूँ। दोस्तों, नए संसद भवन के उद्घाटन के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री को वहां मौजूद दक्षिण से आए पुरोहितों द्वारा एक सोने की बनी छड़ी नुमा संरचना भेंट की गई, जिसे सेंगोल कहा जाता है। और सेंगोल का मतलब सामान्य भाषा में राजदंड होता है। दोस्तों, सेंगोल का इतिहास कोई नया नहीं है, बल्कि बहुत पुराना है। आज़ादी के बाद सत्ता हस्तांतरण के समय अंग्रेज़ों ने जवाहरलाल नेहरू को ऐसा ही एक राजदंड सौंपा था। और पीछे जाएं तो इसका प्रमाण लगभग पाँच हजार वर्ष से भी पुराना है, जब कोई राजा अपने उत्तराधिकारी को राजदंड देता था। यानी कह सकते हैं कि सेंगोल को सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक माना जाता है। वर्तमान राजदंड में नंदी विराजमान हैं। हिंदू धर्म व शैव परंपरा में नंदी को शक्ति संपन्नता व समर्पण का प्रतीक माना जाता है। यह समर्पण राजा और प्रजा दोनों का राज्य के प्रति लगाव को दर्शाता है।